नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको ट्रेंडी बॉक्स प्लेटेड सलवार की कटिंग और Stitching डिटेल में शेयर करने वाली हूँ। पहनी हुई ये काफ़ी स्टाइलिश लुक देती है, तो पूरा वीडियो एंड तक ज़रूर देखें और हमारा फैब्रिक कलेक्शन परचेज़ करने के लिए WhatsApp group ज्वाइन करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब सलवार बनाने के लिए मैंने पौने दो मीटर कपड़ा लिया है, ये बड़े पन्ने का है। पहले इसको हम लंबाई में फोल्ड करेंगे और उसके बाद इस तरीके से पूरा चौड़ाई में फोल्ड कर लेंगे। अब देखिए सलवार के अलग-अलग पार्ट्स कैसे कट करने हैं। सलवार की टोटल लेंथ है थर्टी सेवन, उसमें हम सिक्स इंच का बेल्ट लगाएंगे तो उसे पहले कट कर लें। उसके बाद ये थर्टी वन आ जाएगा जिसमें हम टू इंच की अलग से मोरी लगाएंगे, तो अब ये हो जाएगा ट्वेंटी नाइन। ट्वेंटी नाइन में हमें एक इंच सिलाई के लिए ऐड करना है, तो थर्टी इंच लंबा हमें पहले सलवार का पार्ट इसमें से अलग करना है। तो इस तरह हम मोरी के लिए कपड़ा निकालेंगे, बेल्ट का कपड़ा निकालेंगे। अब देखिए इस फोल्ड किए हुए कपड़े में से सबसे पहले छः इंच का बेल्ट निकालना है। छः इंच बेल्ट में हमें दो इंच Elastic के लिए ऐड करके इस तरीके से आठ इंच लंबा इसमें से अलग कर लें। अब जो सलवार का मेन पार्ट है उसकी लंबाई निकालेंगे, जो हमने मेज़रमेंट करके तीस ली है, तो तीस इंच लंबा यहाँ से कपड़ा अलग कर लें। अब बाकी बचे हुए कपड़े में हम इसमें कलियां लगाएंगे इस सलवार को वॉल्यूम देने के लिए। देखिए ये बाकी बचा हुआ कपड़ा है। अब इस कपड़े को पहले पूरा खोल के और चौड़ाई में फोल्ड करें। अब इसमें से हमें कलियां निकालनी है। जो हमने मेन पार्ट की लेंथ ली है वही सेम लेंथ हमें इसमें रखनी है। यहाँ पर हम तीस इंच पे मार्क करेंगे। यहाँ पर हम क्रॉच लेंथ मार्क करेंगे। क्रॉच लेंथ हम यहाँ पर आठ इंच लेंगे और इसे अंदर की तरफ ढाई इंच पे मार्क करेंगे। इस तरीके से यहाँ क्रॉच का शेप दे दें। अब क्रॉच से इस तरीके से स्लांट में मार्क करें। जो तीस इंच तक हमने मार्क किया है उससे एक इंच एक्स्ट्रा ले लें और इस तरीके से स्लांट में मार्क करके कलियों का शेप दे दें। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। जो हमने यहाँ पर एक इंच एक्स्ट्रा लिया है उसको इस तरीके से सीधे में कट लगा दें। अब ये दो कलियां हमने कट की हैं, इसको इस तरीके से घुमाकर सामने वाले कपड़े पर रखेंगे और दो कलियां और कट करेंगे। इस तरीके से हमें टोटल चार कलियां इस सलवार के लिए कट करनी है।
देखिए, जब हम इन कलियों को सलवार के मेन पार्ट से जोड़ेंगे तो यहाँ जो मोरी की चौड़ाई है वो करीब 15 से 16 इंच होनी चाहिए। यहाँ मैंने 15 इंच ली है, आप इसे ज़्यादा चौड़ी भी ले सकते हैं। अब हमें Stitching स्टार्ट करनी है। Stitching के लिए देखिए ये भी दो पैनल्स हैं, उसमें से हम पहले एक पैनल लेंगे। इस एक पैनल में दोनों तरफ हमें कलियां जोड़नी है। दोनों कपड़े आमने सामने होने चाहिए। आमने सामने रखकर और यहाँ से इसे स्टिच करें। अब दूसरी साइड भी हम यहाँ पर कली को स्टिच कर लेंगे। सलवार के दोनों साइड इस तरीके से कलियां लगाकर और तैयार करें। अब हम यहाँ पर मोरी तैयार करेंगे। मोरी में बिल्कुल सेंटर पर इस तरीके से मार्क कर लें। सेंटर में मार्क करने के बाद अब यहाँ पर हमें बॉक्स प्लेट्स बनानी है। तो देखिए सेंटर से हमें इस तरीके से स्टार्ट करना है। दोनों प्लेट्स पहले आमने सामने रखें। अब हम एक साइड पहले बॉक्स प्लेट तैयार करेंगे। देखिए इस तरीके से बॉक्स प्लेट बनाकर यहाँ इसे पहले स्टिच करें। एक सिलाई करके इन्हें यहाँ पर फिक्स करना है। अब सेम इसी तरीके से बॉक्स प्लेट सामने वाली साइड भी बना लें। दोनों तरफ बराबर प्लेट्स बनाएं और इनको एक बार अच्छे से आयरन कर लें। ऊपर तक इस तरीके से प्लेट्स बना के आयरन कर लें। अब मोरी बनाने के लिए तीन इंच चौड़ी इस तरीके से पट्टी लें, उसे बीच में से कट लगाकर यहाँ पर पोटली बटन्स फिक्स करें। इस पट्टी की लंबाई हमें मोरी के हिसाब से रखनी है। अब इन दोनों को यहाँ से जोड़ के इस तरीके से इस पोटली बटन्स वाली स्ट्रिप को तैयार करें। अब इस स्ट्रिप के ऊपर हम पेस्टिंग पेपर लगाएंगे। पेस्टिंग पेपर को भी मोरी की साइज़ के हिसाब से कट करें और इसे दो इंच चौड़ा रखें, क्योंकि यहाँ पर हमें दो इंच चौड़ा पोंचा बनाना है। अब इसे इसके ऊपर पेस्ट कर लें। देखिए इसे मैंने पेस्टिंग कर ली है। अब सेम साइज़ की एक और स्ट्रिप लें, इसके ऊपर रखकर और यहाँ से स्टिच करें। स्टिच करने के बाद अब हम इस मोरी के बिल्कुल सेंटर में इस पोटली बटन्स को सेट करेंगे और इस पट्टी को यहाँ पर स्टिच करके फिक्स करेंगे। स्टिच करने के बाद अब इसे आगे की तरफ घुमाएं और ऊपर की तरफ से फोल्ड करके और यहाँ सिलाई करें। सिलाई करके इस तरीके से सलवार की दोनों मोरी हमें तैयार करनी है। जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे इस तरीके से कट कर लें। सलवार के दोनों तरफ की मोरी मैंने इस तरीके से तैयार कर ली है। अब दोनों को आमने सामने रखें और क्रॉच लाइन को स्टिच कर लें। सामने वाली क्रॉच लाइन को भी हमें इस तरीके से स्टिच करना है। पूरा गोलाई में यहाँ स्टिच कर लें। स्टिच करने के बाद अब हम दोनों क्रॉच लाइन को आमने सामने रखेंगे और मोरी को बंद करेंगे। दोनों साइड की मोरी बंद करने के लिए यहाँ करीब आधा इंच अंदर सिलाई में दबा दें और इस तरीके से सलवार को तैयार करें। अब हम यहाँ बेल्ट लगाएंगे। बेल्ट को भी मैंने साइड से बंद कर लिया है। अब बेल्ट के दोनों साइड इस तरीके से मार्क कर लें। बहुत ही आसान है। अब देखिए ये जो हमने साइड के मार्किंग किए हैं उसको हमें इन बॉक्स प्लेट के साथ यहाँ पर जोड़ना है। यहाँ तक हम इस बेल्ट को यहाँ जोड़ेंगे। सामने वाली साइड भी जो साइड की मार्किंग की है वो बॉक्स प्लेट तक जोड़ दें और जो बीच में कपड़ा इकट्ठा हो रहा है वहाँ पर छोटी प्लेट्स बना दें। देखिए इस तरीके से मैंने बेल्ट लगा लिया है। अब बेल्ट के ऊपर की तरफ हम Elastic लगाएंगे। Elastic लगाने की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ये बॉक्स प्लेटेड सलवार तैयार हो चुकी है। फ्रेंड्स, ये अभी काफ़ी ट्रेंड में है और पहनी हुई भी काफ़ी स्टाइलिश लुक देती है। इसे आप शॉर्ट कुर्ती, एप्पल कुर्ती या लॉन्ग कुर्ती के साथ भी ट्राई कर सकते हैं। आपको मेरा ये सलवार डिज़ाइन कैसा लगा ज़रूर बताएं। Thank you watching for this video.